इन तीनों का ही होना चाहिए, सुद्रों को वोट देने का अधिकार नहीं होना चाहिए। बाबा साब को जब ये बात पता चली बाबा सब मेरिकर साइमन को साक्ष देने के पहुँच गये और बाबा साब ने ये एक बात साइमन के सामने रखी कि अगर गांधी के अनुसार अगर आप इस देश में वोट देने का अधिकार दोगे तो हमारे किसी भी व्यक्ति को नहीं दिखा सकते हम आपको income tax की property tax की receipt नहीं दिखा सकते और ना ही हमारे में कोई राजा महाराजा संस्थानिक है अगर आपको हम सभी लोगों को वोट देने का अधिकार देना है तो हमारे उमर के अधार पर दीजिए इस देश में जो भी व्यक्ति 21 साल का हो जाए उसको वोट देने का अधिकार उमर के आधार पर प्राप्त हो ये बाबा साब नहीं बात साइमन के सामने रखी और साइमन ने बाबा साब के इस बात को कबूल किया और ये आर्टिकल फ्रंचाइज एडल्ड फ्रंचाइज नाम का आडिकल साइमन ने तयार किया जो आज भी भारत में लागू है और बाबा साब के इस काम के वज़े से भारत के सवी लोगों को चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो 21 साल का होने के बाद वोट देने का अधिकार लागू हुआ ये केवल बाबा साब अंबेटकरजी के वज़े से इस देश के लोगों को वोट देने वो आगे चलकर 21 साल से 18 साल हुआ ये बात मैं इसलिए बता रहा हूँ जब बाबा साब ने ये अधिकार दिया तब ये अधिकार भारत के लोगों को नहीं मिलना चाहिए इसलिए आथी खाकर कौन मर गया पता है आपको लाला लच्पत राए लाला नाम का ये बनिया अपनी जान दे गया क्यों क्योंकि तुमको वोट देने काधिकार नहीं मिलना चाहिए इतना ही नहीं बाल गंगाधर तिलक नाम का ब्राह्मन इस देश में ऐसी पंडाल लगा लगा कर महाराश्टर के सभी जिलों में सभाय कर रहा था और तिलक का फेमस कोटेशन है क्या बोलते हैं आप लोग तिलक का कोटेशन कौन सा है नहीं वो तो गनेश उलसा उसका स्वराज मेरा जनम सिद्धा दिकार है ये ये नहीं है तिलक के अब नए कोटेशन हमको सामने लाने होंगे तिलक का कोटेशन था तिलक का ये कहना था तेली तंबोली और कुनवी माली ये जो अलग-अलग जातिया है इन जाति के लोगों को वोट देने का दिकार क्यों चाहिए इनको संसद में जाकर क्या हल चलाने है इनको संसद में जाकर क्या बाल काटने है नाई को क्यों होना चाहिए वोट देने का दिकार माली समाज के लोगों को क्यों होना चाहिए वोड़ देने का अधिकार क्या इनको संसद में जाकर फूल बेच रहे हैं क्यों होना चाहिए इस देश का अभ्रहमन आपके अधिकार के खिलाफ था और वोड़ देने का अधिकार कोन दे रहा था बाबा साब तो दे ही रहे थे, अंग्रेज उन से ला रहे थे, साइमन कमिशन दे रहा था, विरोध कोन कर रहा था, गांधी, तिलक, लाला लश्पत राय ने तो जान दे दी, ये पहली बात अपने दिमाग में, ब्रैकेट में, साइड में रख दो, काल और आगे बढ़ गया उननिस सो, उननिस सो, सत्रा का ये अंदुलन बाबा साब ने ये शश्वी किया, उसी समय, उननिस सो चोबीस में, बोले कमिशन के ने एक, रिजोलिशन पास किया, ठराओ, एक कानून, एक बिल पास हुआ, और वो बिल ये था, कि जितने भी तलाब, तलाब, पानी के जो सरकारी पैसों से उसका देखवाल किया जाता है, वो सभी के लिए खुले होंगे, उसके उपर कोई जातिवाद नहीं होगा, कोई धर्मवाद नहीं होगा, वो पानी, वो तलाब, वो कुवा, अगर सरकारी पैसों से उसकी देखवाल होती है, तो हर कोई व्यक्ति उस बन गया 1924 में अब 1924 में ये कानून बनने के बाद भी हमारे लोग कुवे पर जाने पर डरते थे कुवे से पानी नहीं पी रहे थे तालाब से पानी नहीं पी रहे थे जहां पर स्वच्छ पानी है अच्छा पानी है उस तालाब के उपर जाते भी नहीं थे जिस कुए में साप मरे पड़े हुए है, कुते मरे पड़े हुए है, भेड बक्री मरे पड़े हुए ऐसा गंदा जहरिला पानी पीकर वो खुद मर रहे थे लेकिन अच्छा पानी पीने नहीं जा रहे थे बाबा साब के जीवन का और एक पहलू में आप लोगों को समझाना चाता बाबा साब ने कभी भी कोई आंदोलन बिना संगठन के नहीं किया पेहले संगठन फिर आंदोलन हम लोग क्या करते हैं पहले आंदोलन? संगठन का पता ही नहीं. सिर्फ आंदोलन. बाबा साब ने कभी भी अपने जीवन में इस तरह का काम नहीं किया है. बाबा साब ने पहले संगठन तयार किया, उसके बाद आंदुलन किया है और 1924 में जो बाबा साब ने संगठन तयार किया, उसका नाम था वहिश्कृत हितिकार्णी सभा इस वहिश्कृत हितिकार्णी सभा के माध्यम से बाबा साब ने देखा कि जो कानून बन चुके है उस कानून का इस्तमाल करने के लिए हमारे लोग आगे नहीं आ रहे है। इस संगठन के माध्यम से बाबा साब ने महाराश्टर के जितने भी कॉंकन डिवीजन के गाव है वहाँ पर छोटी-छोटी सवाय की, क्लासरूम मिटिंग्स की, स्कूलों में, गावों में जाकर बाबा साब ने लोगों को जाकर अपने हक और अधिकार के बारे में समझाया, लोगों को अपने अधिकारों के बारे में जागरित किया, इसका परिणाम क्या हुआ? 1924, 1925, 1926 और 20 मार्श 1927 तक बाबा साब ने लोगों को जाकर अपने अधिकारों के लिए जागरित किया, और इसका परिणाम हुआ, 20 मार्श 1927 को 50,000 से भी ज़्यादा लोग महाड के चाउदार तालाब पर आधमके, और बाबा साब अंबेटकर जी के साथ-साथ, उन्होंने उस तालाब का पानी पहली बार अपने हाते हतेली में उठाकर वो पीने का काम किया, बाबा साब के हम जो समझते हैं, महाड के चाउदार तालाब का अंदुलन किस चीज़ के लिए था? पानी के लिए. आज भी हमें इतियास में यही सिखाया जाता है, पानी पिने का अंदुलन किया, बराबर हैं, लेकिन जीनोंने यह अंदुलन किया, उन्होंने यह सारा अंदुलन लिख के रखा हुआ है, डॉक्टर बी आर अंबेर का राइटिंग एन स्पीचिस, ऐसे 23 वॉल्यूम आज भी रेकॉर्ड पर है, तब 23 वॉल्यूम्स, यह 23 वॉल्यूम्स मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, आप एक लाइफ में पढ़ नहीं सकते, पढ़ नहीं सकते, बाबा साब एक लाइफ में लिखर गए है, यह 23 वॉल्यूम्स आप लोग पढ़ कर, बाबा साब क्या कहना चाता है, यह एक लाइफ में आप नहीं कर सकते, लोगों में जागरिती निर्मान की, और यह हम लोगों को सुनिचित कराया, कि हम भी इंसान है, अगर आप अच्छे कुए से पानी पी सकते हो, तो हमको भी वो अधिकार है, यह बाबा साब ने हम लोगों में यह भावना निर्मान की, हमारा आंदोलन पानी पीने का नहीं था, बाबा साब ने पानी पीने के लिए नहीं, बाबा साब ने मरे हुए समाज को जिन्दा करने का काम उस 20 मार्च 1927 के आंदोलन से किया, यह आंदोलन ये सश्वी हुआ, सफल हुआ, इसके बाद क्या हुआ पता है आप लोगों को, इस आंदोलन का जब दूसरा फेस था 25 डिसेंबर 1927 को इस आंदोलन का दूसरा फेस था, और जब बाबा साब अंबेड कर फिर से उस महाड के चवदार तालाब पर पहुँचे, तो अंग्रेज अधिकारी बाबा साब से बिंती करके आया, कि बाबा साब मुझे आपसे दो मिनिट के लिए बात करनी है, बाबा स सारे पैसों से हम लोग इसकी देखबाल करते हैं, इसलिए इन लोगों को वहाँ आने से मनाई की जाए, अब ये मामला कोर्ट में जाने के वज़ाए, स्टे और वहाँ पर आया है, इसलिए मैं आपको बिंती करना चाहता हूं, कि आप महार के चावदार तालाब पर ना जा है, हम आपके आधिकार के खिलाफ नहीं है, सिर्फ बिंती करने आया हूं, कि आज आप वहाँ ना जाए, अगर ये बात आज, मैं कालपनिक बात नहीं कहूंगा, हकीकत बताना चाहूंगा, इसी तरह की एक ओर्डर 2018 में आई, इसी तरह की, जब गुरु रविदास महराज जिका सोस्धों साल से भी पुराना उनका गुरु घर था, वो जब गिराया गया, दिल्ली ने, DDU ने, जैसे आमारे आपर BMC होती है, आपके आपर मुंसिपाल्टी होती है, दिल्ली के मुंसिपाल्टी ने वो गुरु घर गिराया, और पूरे भारत में एक बहुत बड़ा आंदोलन शुरू हो गया कोट ने मनाई आदेश दिया कि वहाँ पर बहुत ही इंसेंसेटिव सेंसेटिव मुद्दा होने के वज़े से वहाँ पर आप लोग ना जाए ये कोट ने और दिया हमारे लोगों ने क्या किया होगा गये होंगे की नहीं गये होंगे हमारे लोग गाड़ियों के उपर चड़ चड़ कर गए उसमें से सो लोग आज भी उनको बेल नहीं मिली ऐसी कुछ उनमें से आज भी कुछ लोग अंदर है याने यह बात मैं इसलिए कह रहा हूं क्यूंकि आज का कोई पॉलिटिकल नेता होता तो वो अपने पॉलिटिकल पार्टी को चमकाने के लिए अपने स्टंट बाजी को चमकाने के लिए वो वहाँ पर जाता और समाज के बच्चों को जेल में डालने का काम करता लेकिन बाबा साब जब बाबा साब को ये बात बताई गई तब बाबा साब ने क्या किया सभी कारी करता बाबा साब से ये कह रहे थे कि बाबा साब हम जेल में जाने के लिए तयार है हम जेल में बैठने के लिए तयार है हम महाड के चावदार तालाप पर जाएंगे कितने भी stay order आए हम इनको नहीं मानते हम वहाँ पर जाएंगे बाबा साब ने लोगों को शांद किया बाबा साब ने देखा कि अधिकारी सही कह रहा है कि हमारे हक और अधिकार के खिलाफ ये अंग्रेज नहीं है कोट में केस किसने डाली है ब्रामनों ने और वो हमें पानी क क्यों मना कर रहे है कहां से यह आदेश आ रहे है कौन सा गरंथ इनको ये बोलने के लिए इनको ये काम करने के लिए उक्साता है किस गरंथ को ये मानते है बाबा साब ने अपने आंदोलन की रुख अपने आंदोलन की दिशा बदली और बाबा साब ने अंग्रेजों के उ पहरी सवा में उस कानून को मनुस्मूर्थी को सवा में जलाने का निर्णाई लिया और 25 डिसेंबर 1927 को बाबा साफ ने मनुस्मूर्थी का दहन ब्रामणों के ही हातों करवाया कि तुम्हारा यह गरंथ हमको पानी पीने से रोकता है और इसलिए शुर्ट के बाबा साब Vaav X 25 रिसेंबर को हमको हमारा दुश्मन कौन है यह साबीत करके दिया हा फिल से और एक ब्रैकेट में दिमाग में रख दो पानी पिनने का अधिकार बोले कमीशन हमको दे रहा है और उसी बोले कमीशन के खिलाफ ब्राह्मनी सदेश का हमारे कमिशन हमारे अधिकार के खिलाफ कोर्ट में जाके स्टे ओडर लेके आता है भावा साब ने अपने जीवन में और एक पहलू के उपर में आप लोगों को बावा साब के जीवन के बारे में बताना चाहता हूं उन्होंने अपने जीवन में स्रिफ दो ही संस्थाय ऐसी बनाई जिसका नाम प्रादेशिक भाशा में है कि भाईश्कृत हितिकार्णी सभा और 20 मार्श 1927 के कारेकरम को डिस्सिप्लीन वे में इसका पूरा नियोजन हो इसलिए 1927 में बनी हुई समता सैनिक दल समता सैनिक दल आज भी कारियरत है इस समता सैनिक दल के हमारे अशोक सेंडे जी भी यहां कई पर उपस्तित है उनका मैसेज था मुझे वो भी यहां पर है मध्यप्रदेश में अच्छा काम वो लोग भी कर रहे है समता सैनिक दल आज भी काम कर रही है यह दो संस्थाय बाबा साब ने ऐसी बनाई जिसका नाम हिंदी में या प्रादेशिक भाशा में है इसके बाद बाबा साब ने कभी भी अपने संगठन का नाम हिंदी में या प्रादेशिक भाषा में नहीं रखा पता है क्यों नहीं रखा क्योंकि संगठन का नाम ही अगर अंग्रेजों को पता ना चले तो उनको हमारे मुद्दे, हमारी जगड़ा, हमारी लड़ाई क्या है वो उनको पता नहीं चलेगे अब भाईश्कृत हितिकार्णी सभा इसका मतलब क्या होता है क्या अंग्रेज समझ पाएगा नहीं समझ पाएगा और इसलिए 1930 में बावा साब ने भाईश्कृत हितिकार्णी सभा को बरखास करके एक नया संगठन बनाया और संगठन का नाम रखा डिप्रेश्ट क्लासेश मिशन डिप्रेश्ट कारत क्या होता है भाईश्कृत उसी हिंदी नाम को इंगलीश में कनवर्ट किया ताकि भारत के उपर जो राज कर रहा है उसको पता चले कि हम गांधी के अनुसर हम कौन थे हरीज़ आपको लगता होगा मैं गांधी के बारे में बोल रहा हूँ अब 1927, 1930, 1926, 1950, 1946 तक गांधी होगा जब मोधी की बारी आएगी तब मोधी को भी लूँगा अभी फिलाल गांधी का चल रहा है वना कुछ लोग यह न सब्चे कि मैं गांधी के बारे में बोल रहा हूँ तो मैं कॉंग्रेस के अगेंस बोल रहा हूँ नहीं जो हितियास है वो हितियास है गांधी ने हमारी पहचान क्या करके रखी थी हरीजन और वाट दो यू मीन बाइदे वर्ड हरीजन वाट इस डेफिन canoe चन व्याजन कि गांधी के पबलिस्ज Complishing पब्लिस्ट लिट्रेचर में हरीजन सब्द का मतलब है हरी के जन हरी के जन का मतलब है हरी हरी यनि कॉन queлभ विष्नू के नजयज ओलादे यहिए गांधी के लिखीत राइटिंग में हरीजन टर्म का डेफिनेशन है कि हम सब कौन है हरी के विष्णु के नाजाय जॉला दे और इसलिए इनके साथ क्या करना है क्या खाना खाना है क्या पानी पिलाना है, क्या कपड़े पहनवाने है, कि स्कूल में डलवाना है, ये सारा निर्णे गांदी और हिंदू लेंगे, वो उनका जब बचेगा तब हमें देंगे, ये गांदी का कहना था कि ये हरी जन है और इनके साथ क्या करना है, ये हम डिसाइड करेंगे, अंग क्लासिस मिशन अब अंग्रेशों को लगता था कि हम तो हरीजन है अब हरीजन हिंदूओं का पार्ट है तो हिंदूओं को जो भी देंगे वह बाद में हरीजन तो आ जाएगा अब बाबा साब को ये साबित करके देना था कि हम हरीजन नहीं है और उसी समय 1928 में टेम्पल एंट्री बिल पास हुआ हमारे लोग उस समय हिंदू थे पानी पिने का अधिकार मिल गया 1927 में तो लोगों ने बाबा साब के सामने ये और एक बात रखी कि बाबा साब पानी का तो हो गया आप ज़रा मंदिर को आँ देखो मंदिर में भी जाना है देखो 1930 और 1923 कितना similarity है दो मार्च 1930 को चमतकार अब चमतकार के उपर आऊंगा बहुत धम में तो चमतकार होता नहीं है लेकिन हिंदू इजम की बात चल रही है तो चमतकार अब बताना चाहूंगा क्या चमतकार हुआ है 1930 से लेकर 1923 में सो साल हुआ है क्या इस बात को सो साल में ही कितना वड़ा चमतकार हुआ है यह बात आने वाले समय में बता रहा हूं 1928 में यह कानून बना टेंपल एंट्री बिल टेंपल एंट्री बिल हुआ वही कानून कि जो भी संस्थाय सरकारी पैसों से चलती है उसके उपर जितने भी मंदीर बने है वो सभी के लिए खुले हूंगे बाबा साब ने यहीं मुदा उठाया कि ठीक है अगर ये मंदीर हमारे लिए खुला है तो हमारे लिए भी उस मंदीर में जाने की विवस्ता की जाये दो मार्च 1930 को नासिक के कालाराम बनांदीर का एंट्री बाबा साब के लिए कुल गया कि बाबा साब आप आईए, आपके लोगों को लेकर आईए और कालाराम मंदिर में प्रवेश के लिए आप जाईए अब बाबा साब को पता था क्या होने वाला है बाबा साब अपने अनुयायों के साथ, अपने फॉलोवर्स के साथ नासिक के कालारा मंदिर के दर्वाजे पर आप पहुँचे और जैसे ही बावा साब अंदर जाएंगे अंदर से बड़े बड़े वो दर्वाजे बंद कर दिये गए और अंदर पहले से ही वेवस्ता करके रखी हुई थी फत्तर, इटे और वो सारी सभी जो लोग बाहर खड़े थे उनके उपर मारे गए एक फत्तर आकर बावा साब को लगा बावा साब वही लहु लोहान होकर लोगों को समझा रहे थे कि देखो मंदिर जाना है ना अक्षता आ रही है न घर में चावल आ रही कि नहीं हमारे लोगों के हाथों से पुझाए हो रही है बहुत गया से मटी जा रही है पंचशील को लपेट कर इट को है न यह हुआ कि नहीं इस धमदवज को इस पवित्र धमदवज को गड़े में गाड़ा गया गाड़ा गया कि नहीं देखा न जब सिलान्यास हो रहा था बाबा साब ने वही सवा लेकर कहा कि देखो तुम लोग मंदीर में जाने की बात कर रहे हो उतने में एक कुत्ता वहां से मंदीर में गया बाबा साब कहते कि देखो वो कुत्ता मंदीर में जा सकता है लेकिन हम इंसानों जैसे इंसान मंदीर में नहीं जा सकते 1928, 1939, 1930, 1931, 1932, 1933, 1934 और मार्च महिने के 1935 तक बाबा साब ने फिर से छोटी-छोटी सबाई ली और 1935 में ये घोशना की कि मैं हिंदू परिवार में पैदा हुआ ये मेरे बस में नहीं था लेकिन मैं हिंदू मरूंगा नहीं ये मेरे बस में है है अब 1930 में क्या आप लोगों के नानी, नाना, दादा, दादी को कोई मंदिर में लेता था लेकिन आप बुला रहे हैं ना अब बुला रहे हैं तो ये चमतकार कैसे हुआ चमतकार कैसे हुआ पता है 1930 में जो राम बाबा साब को अंदर नहीं ले रहा था अब वही राम बाबा साब के पोतों को क्यों बुला रहा है क्यों बुला रहा है इंविटेशन देकर बुला रहा है कि आओ तुम आओगे तो तुमारे लोग भी आएंगे क्यों ये बदलाओ क्यों ये चमतकार क्यों देखो जितने भी मैं किसी धर्म के देवी देवताओं के उपर टिपनी नहीं कर रहा मैं ये हकिकत बोल रहा हूं किसी के उपर खंडन नहीं कर रहा लेकिन हिंदूओं के जो देवी देवता हैं, वो देखी आप बेठे हुए आसन में होते हैं, गनेश हो, सरस्वती हो, संतोशी, मा हो, ये सभी लोग कही न कही बेठे हुई हैं, लेकिन बावा साब के बहुत अधम के दिक्षा से एक चमतकार हो गया, या 1935 के घोशना से एक भगवान हमें मंदीरों में नहीं लेता था, जो बेठा हुआ भगवान हमें मंदीरों में नहीं लेता था, जैसे ही बावा साब ने घोशना कर दी, कि मैं अब हिंदू नहीं रहूंगा, तो मंदीरों में बेठे हुए भगवान खड़े हो गए, उसारे खड़े हो गए, औ ना आपके किचन में वो फ्रीच के पीछे पेरों में हातों में दिखाई देता है इसलिए पेरों में धागे बांधना शुरू हो गया है गले में, पाकिट में आपके दादा दादी, परदादा परदादी को वो भगवान अपनी परचाई, उसकी परचाई अपने आप पर भी नहीं लेता था तो वो भगवान आपके गले में कैसे आ गया वो भगवान आपके परस में कैसे आ गया वो भगवान आपके किचन में कैसे आ गया यह ऐसे ही नहीं आया है जब उसको पता चला कि ये सबी लोग बाबा साब के पीछे-पीछे अब बुद्ध की शरण में जाएंगे जब उसको ये पता चला कि ये मैं अगर इनके घर नहीं गया तो ये सबी लोग बुद्ध के पीछे जाकर ये सब बहुत दम में चले जाएंगे इसलिए ये भगवान खुद से नहीं आता खुद से नहीं आया है इस भगवान को चलाने वाला कोन है ये बात मैं नहीं कहता बाल ठाकरे का नाम सुना है बाल ठाकरे के पिता जी है प्रभधनकार ठाकरे इन प्रभधनकार ठाकरे ने देवडान चा धर्मानी धर्मान ची देवडे नाम का एक ग्रंथ लिखा हुआ है पुस्तक लिखी हुई है उस पुस्तक में यह कहते है कि मंदीर में भगवान नहीं रहता और हमारे संत गाड़गे महाराज क्या कहते है मंदिरात कोण रहात ब्रामना चापोट रहात तो उन ब्रामनों को पता चल गया कि बाबा साहब के पीछे-पीछे ये लोग अगर बहुत धम में चले गए तो हमारे दुकान तो बंद पड़ जाएंगे हमारे दुकान बंद पड़ जाएंगे जिस तरह से शंबुक पढ़ाई करके अपनी व्यवस्ता अपने समाज को सुक्षित कर रहा था और वहाँ पर एक ब्रामन जाकर राम को ये कंप्लेंट करता है कि शंबुक के पढ़ाई करने के वज़े से मेरा बच्चा मर गया है ना ये अख्या-क्या-क्या-कता है ना ये कता है कि नहीं कि शंबुक के पढ़ाई करने के वज़े से ब्रामन का बच्चा कैसे मर गया किसे मर गया क्योंकि अगर शंबुक इस ब्रामन के बच्चों को दान दक्षिरा नहीं देगा तो ब्रामन का बच्चा मरेगा और ब्रामन का बच्चा ना मरे इसलिए शंबुक की हत्या कर दी गई है ना शंबुक की हत्या हुई ना किसने की ब्रामन ने नहीं किसने की नाम बताओ यह मैं नहीं कह रहा आपके ही गरंत कहते हैं इस देश में जैसे जैसे आप प्रबुद्ध होते जाओगे ब्रामनों के दुकान बंद होते जाएंगे और उसके बच्चे सही माहिने में रास्तों पर आएंगे वो आपके आपके क्या के तो आप लोग निर्बुद्धता के वज़े से आज उनकी वेवस्ता है अज्ञानता के वज़े से आप लोगों के आज ब्रामन इस देश के उपर काबीज है वो वो सक्षम है इसलिए नहीं वो बुद्धिमान इसलिए नहीं आप आपके अज्ञानता के वज़े से आज वो सत्ता में है और इसलिए बाबा साब अंबेड कर जी हमें इस बुद्ध की शरण में क्यों लेकर गए ये 1930 का भी अंदोलन जो हुआ अंग्रेजों ने देखा अरे ये भी तो हिंदू है अगर ये हिंदू होते तो इने भी तो मंदीर में आने की दिया जाता लेकिन इनको मंदीर में आने नहीं दिया गया इसका मतलब ये हिंदू नहीं है उसी साल 1931, 32 और 33 में 1931, 32, 33 में राउंटेबल कॉन्फरेंस का आयोजिन किया जा रहा था इस round table conference के लिए हिंदूओं को आमंतरन दिया गया, सिखों को आमंतरन दिया गया, कृष्णों को आमंतरन दिया गया, सिखों को पार्सियों को, मुसल्मानों को आमंतरन दिया गया, अंग्रेजों ने सोचा कि इनके अलावा भी इस देश में कुछ लोग है, जो हिंदू नहीं है जो मुसल्मान नहीं है जो सीख नहीं है जो पारसी नहीं है और ऐसे लोगों का एक नेता इस देश में है और वो है डॉक्टर अंबेड कर और इसलिए डॉक्टर अंबेडकर जी को भी round table conference के लिए नियोता पहिजा जाए और बाबा साब अंबेड करजी को इस काला राम मंदिर टेंपल के बच्षात round table conference में बुलाया गया कि आओ आपकी जो कुछ मांगे है वो यहाँ पर हमारे सामने हमारे सामने प्रस्तूत करो 1930, 31, 32 में round table conference हुई round table conference में जो जो अधिकार बाबा साब मांग रहे थे उन अधिकारों का विरोध कोन कर रहा था पता है आपको जितने भी अधिकार बाबा साब round table conference लेंडन में मांग रहे थे उन सारे अधिकारों के खिलाफ गांधी उठकर खड़े होते थे और बात करते थे कि इनको ये नहीं मिलना चाहिए फिर भी बाबा साब अपने बलबूते पर बाबा साब ने कॉमिनल एवार्ड हमारे अधिकार प्राप्त किये ये अधिकार प्राप्त करने के बाद गांधी ने ये बयान दे दिया कि अगर इनको ये कॉमिनल एवार्ड दोगे तो मैं अपनी जान जाने तक प्राण जाने तक अंचन करूँगा लेकिन इनको मिलने नहीं दूँगा फिर से एक बार comparative analysis करो तुलना करो कि रामसे मैकडॉनल्ड जिसका भारत से कोई लेना देना नहीं है वो भारत के सुद्र और अतिस सुद्रों को अधिकार दे रहा है और यह अधिकार नहीं मिलना चाहिए इसलिए जान देने के लिए कुन तयार था बनिया गांधी बनिया गांधी जान देने को तयार था और वो अंचन पर बैठा भी अंचन पर बैठा और बाबा साब ने लाए हुए अधिकार छीन लिए बाबा साब फिर से वो अधिकार जो प्राप्त किये थे वो सारे चले गए और फिर काल समय और आगे बड़ा और देश के आजादी का आंदोलन तीवर हो गया और अंग्रेजों की वर्ल्ड वार होने के मज़े से आर्थिक विवस्ता उनकी खराब हो चुकी थी और इसलिए उन्होंने भारत को आजाद करने का निर्ने लिया लेकिन भारत को आजादी देने के लिए उन्होंने एक शर्त रखी वो शर्त यह थी कि जब तक भारत को चЛाने का ब्योज़ा सविधान तयार नहीं होगा तब तक हम आपको आजादी नहीं देंगे आजादी चाहिए तो भारत कैसे चलने वाला है उसके लिए सविधान तैयार करना होगा और उन्होंने 298 मेंबर्स की सविधान सभा का गठन किया इन 298 सदस्यों की सविधान सभा में जाने की तैयारी बाबा साब कर रहे थे बाबा साब सविधान सभा में ना पोचे इसलिए पटेल और गांधी बाबा साब से आकर मिले और बाबा साब से कहा कि बाबा साब हमें पता चला है कि आप सविधान सभा में जाने की तैयारी कर रहे हों हम आपको बताने के लिए आये हैं कि बंद रखी है ये बात किसे ने कही जो राहूल गांदी आज कहते है न कि हमने बाबा साब को सविदान सभा में लिया हमने लिया बाबा साब को सविदान सभा में वो ही गांदी कहते थे कि बाबा साब सविदान सभा के दरवाजे ही नहीं खिडिकिया भी आपके लिए बंद ह है हम आपको सविदान में सविदान सभा में आने ही नहीं देंगे आखिरकार पच्छिम बंगाल से बाबा साब बंबई में रहने वाले बाबा साब पच्छिम बंगाल में जाकर चुनाव लड़ते हैं और वहां से सविदान सभा में जाते हैं और केवल सविदान सभा में जा और केवल भारत का ही नहीं केवल भारत का नहीं पूरे विश्व का सबसे बढ़िया सबसे उत्कुरुष्ट सविदार भारत को बना कर देते हैं और ये बात मैं बाबा साब के परिवार से हूँ या बाबा साब का वंच हूँ इसलिए नहीं कह रहा हूं ये बात बराक ओबाम ने कबूल की है कि बाबा साब अमबेड कर हमारे देश में पैदा हुए होते तो आम इस सुरज का नाम बदल कर उसके अमबेड कर कर देते। यह बात भारा हुँआ कभूल करता है। अब आपको आज की जो संस्था है जो इस देश को चला रही है उसके चरित्र के बारे में बताता हूँ जब सविधान सभा का गठन हुआ तब इस सविधान सभा के लोगों को काम करने से एक संस्था रोक रही थी उस संस्था का यह कहना था कि भारत को सविधान की कोई भी अवशक्ता जरूरत नहीं है सविधान बनाने से भी पहले भारत चल रहा था आज भी चल रहा है और इसलिए भारत को सविधान बनाने की कोई जरूरत नहीं है हम भारत के सविधान सभा की एक भी सविधान सभा होने नहीं देंगे सारी सभाओं को वो रद कर रहे थे सारी सभाओं को बिस्टब करके काम करने से रोक रहे थे उनका कहना था कि अगर पाकिस्तान की निर्मिती धरम के आधार पर होने वाली है उस सविधान का नाम क्या है और उस संस्था का नाम क्या है जो इस भारत के सविधान को तायार होने से रोक रही थी राश्टिय स्वयम सेवक संग आरेसेस आरेसेस वो संस्था है संगठन है जो भारत के सविधान को बनाने से रोक रही थी कि भारत का सविधान नहीं बनना चाहिए यह वही संस्था है और इसी वज़े से RSS के उपर officially, कानूनी तोर से इस देश में बैन लाया गया क्योंकि यह भारत का सविधान बनने नहीं दे रही अब एक सवाल आपको पूछता है जो संस्था भारत का सविधान ही बनना नहीं चाहती थी जो संस्था भारत का सविधान बनने ही नहीं देना चाहती थी क्या उस संस्था की political party सविधान को रखेगी या मिटाएगी और इस संस्था की official political party का नाम क्या है BJP भारतिय जनता party जिस भारतिय जनता party की और्गनाइजेशन मदर और्गनाइजेशन ही Constitution के खिलाफ है क्या उस पार्टी का प्रदान मंतरी भारत के सविदान को रखेगा या हटाएगा यह बात खुद बाबा साब को पता थी यह बात बाबा साब जानते थे कि भारत का सविदान जादा देर देश में नहीं रहेगा इस बात का रेफ्रेंस बाबा साब के BBC के इंटर्व्यू से आप ले सकते हैं कि बाबा साब के राइटिंग स्पीचेश के वॉल्यूम 18 पार्ट 3 में पूना में दिये गए एड़ोकेट्स लॉयर्स एस्सोसियेशन के मंच से जो बाबा साब ने भाशन दिया है उस भाशन का रेफ्रेंस आप ले सकते हो बाबा साब कहते है कि भारत अपनी आजादी फ नहीं रहेगा इस देश का लोकतंत्र एक बार फिर से खतम होगा ये बात बाबा साब ने 1954 में बीबीसी को इंटर्व्यू देते हुए पहले ही बता दी थी इतना ही नहीं जब 26 नवेंबर 1950 को बाबा साब ने देश को सविधान अरपन किया जिन व्यक्ति को देश का सविधान बनाने से रोक रहे थे जिनोंने देश का ही ने विश्व का सबसे बढ़िया सविधान तयार किया वो महान व्यक्ति देश को सविधान देते हुए क्या क पूना हो, अगर ये लायक लोगों के हातों में नहीं है, अगर इसको चलाने वाले लोग लायक नहीं है, तो देश का सविधान किसी भी काम का नहीं होगा। निर्मला सितारमन, इस देश की फाइनांस मिनिस्टर संसद में खड़े होकर कहती है, हम देश में सारी संस्थाए, सरकारी संस्थाए, दो साल में बेचने वाले है। संसद में खड़े हो कर कहा है इसका मतलब क्या है जितने भी publique sector है reservation कहाँ पर है पबलिक sector में scholarship कहाँ पर है पबलिक school और पबलिक college में अनानी के school में कोई scholarship मिल रही है Reliance में कोई नोकरी reservation वाली है निर्मला सितारमन कहती है हम सारी सरकारी संस्थाय बेचने वाले हैं इसका मतलब हम आपका reservation खतम करने वाले हैं जहांसे तुम लोग नोकरिया पाते हो जहांसे तुम लोग तनका पाते हो आने वाले दो साल में हम बंद करने वाले हैं जहांसे तुम लोग पढ़ाई करते हो, जहांसे तुम लोग डिग्रिया हसिल करते हो, जहांसे तुम लोग डॉक्टर इंजिनर बनते हो, हम लोग दो साल में बंद करने वाले हैं. इसके उपर संसद में सवाल पूछा गया कि ठीक है, आप बंद करने वाले हो. तो क्या private schoolों में, private colleges में, private offices में reservation होगा ये सवाल संसद में पुछा गया है संसद ने clear किया नहीं नहीं आपको आने वाले समय में scholarship मिलेगी नहीं आपको नोक्रिया मिलेगी नहीं तनखा मिलेगी तो ये बात बाबा साप ने पहले ही देख ली थी कि आने वाले समय में सविधान पूरी तरह से देश से हट जाएगा और इनको सविधान से दिक्कत क्या है ये लोग सविधान को क्यों हटाना चाहते है सविधान से नफरत क्यों है और मनुसमूर्ती में ऐसा क्या है जो ये फिर से लाना चाहते है महाभारत पता है आपको महाभारत थोड़ा बहुत याद होता होगा उसमें एक कैरेक्टर है पांचाली क्या केतो पांचाली को आप दुरोपती उस दुरोपती के साथ क्या हुआ था पता है मनु के कानून में मनुस मुर्ती में दुरोपती के साथ भरी सवा में चीरहरन किया गया था चीरहरन का मतलब भरी सवा में विवस्तर किया गया उसकी साड़ी उतारी गई मनु का कानून इस देश की दुरोपती के साथ चीरहरन करता है और बावा साप का कानून उसी द्रोपती को रास्टपती बनाता है यह फरक है मनुसमूर्ती में और सविधान में वो फिर से मनुसमूर्ती को लाना चाते है और उसके लिए हमारी महिला है आगे वो आकर मनुसमूर्ती के कारेक्रमों में शामिल हो रही है उसी मनु का कानून लाने के लिए हमारी औरते लाइन लगा लगा कर लाइन लगा लगा कर खड़ी है माता की चोकी है न आप लोगों के यहां होता ही कि नहीं चांद देखना जिस मनु के कानून ने आपके साथ यह विवार किया उसी को लाने के लिए इस देश की दुरुपती खड़ी है दोनों दुरुपतिया वहाँ भी खड़ी है और यहाँ भी खड़ी है बाबा साब के सविदान से ये क्यों नफरत करते है एक उधारन देना चाहूंगा आप लोगों को धूप लग रही है जादा? बोल सकता हूँ और बाबा साब का एक उधारन देना चाहता हूँ बाबा साब जब सात्वी आठवी कक्षा में पहुँच गए बाबा साब के पिता जी मिलेटरी में थे मिलेटरी का आप लोगों को सर्विस पता है कि चेचे महीने एक एक साल दो दो साल लोग घर नहीं आते बाबा साब के पिता जी भी इसी तरह से चेचे महीने एक एक साल घर नहीं आते थे बच्चे यहाँ पर बड़े हो रहे थे पिता को लग रहा था कि बच्चों को मिलना चाहिए बच्चों को देखना चाहिए बाबा साब के पिता जी के जब पिता की ट्रांस्वर घर से थोड़ी नजदीक हुई कुछ डीड़ सो किलोमेटर दुरी पर तो पिता साब को लगा कि अब मैं घर से थोड़ा नजदीक हो क्यूँ आप आपने बच्चों को मिलू। मैं तो घर नहीं जा सकता लेकिन आप बच्चे थोड़े बड़े हो गए है तो क्यों ना उनको यहां पर बुला लू। तो बाबा साब के पिता ने टेलिग्राम किया और टेलिग्राम करके कहा कि अगर आपके स्कूल को छुट्टिया लग गई हो तो मुझे मिलने के लिए आजाओ। कि हम इस तारीक को निकलेंगे ये ट्रेन पकड़ेंगे आप हमको लेने के लिए आ जाना अब ये टेलिग्राम बाबा साब के पिता जी के ऑफिस में आया और जिस व्यक्ति के हाथ में पड़ा उस व्यक्ति ने ये टेलिग्राम बाबा साब के पिता को दिया ही नहीं अब पि ताकि रहा देख रहे हैं कि मेरे पिता आएंगे और हमें लेके जाएंगे ट्रेन आकर चली गई सबी लोग अपने अपने दिशा में चले गए यह चार बच्चे वैसे ही स्टेशन पर प्लाटफॉर्म पर खड़े है कि हमें लेने के लिए कोई आएगा स्टेशन पर ने दूर से देखा कि अच्छे कपडों में हैं शायद सबनों के बच्चे है तो स्टेशन मास्तर बच्चों के पास आया और बच्चों को पूछा और कहा जाना है तुम्हें लेने के लिए कोई आया नहीं बाबा साब ने कहा कि हमारी पिता जी यहाँ पर जल में ही वो जो तांगा खड़ा था, उस तांगे वाले को बुलाया, कहा कि देखो यह बड़े अफसर के बच्चे लग रहे हैं, इनको इस पते पर छोड़ करा, तांगे वाले ने बच्चों को तांगे में बैठने के लिए कहा, सभी बच्चे बाबा साब उस तांगे में और फिर वो तांगा बाबा साब के पिताजी के हेड़कॉटर के लिए निकल पड़ा, रास्ते में वो तांगे वाला बच्चों से बात करना शुरू किया, कहां से आयो, पिताजी क्या काम करते है, तुमारा नाम क्या है, तुमारी जाती कौन सी है, और जैसे ही जाती के बा तांगे से नीचे उतर जाओ, सभी बच्चे नीचे उतर गए, बाबा साब के पास ज्यादा पैसे थे, बाबा साब ने कहा है ये पैसे लेलो लेकिन हमें छोड़ दो, ज्यादा पैसे के लालज में तांगे वाले ने कहा कि ठीक है, लेकिन तुम लोग अच्छूत हो, पीछे ये बच्चे पैदल निकल पड़े, दो-तीन किलोमिटर चलने के बाद बाबा साब को प्यास लग गई, बाबा साब ने तांगे वाले से कहा कि आपके पास जो पानी पड़ा है वो थोड़ा सा पानी पिला दो, मुझे बहुत प्यास लगी है, तांगे वाले ने कहा उस गाड़ी वाले को कुछ पानी दिखाई दिया, उसने तांगा रोका, बच्चों से कहा कि वो देखो पानी दिखाई दे रहा जाओ, सभी बच्चे भागते भागते वहाँ पर गए, नजदीक जाकर देखते हैं तो क्या, ये तो सिर्फ कीचड है, इसमें तो पानी नही मुँ महला हो गया, और एक दो किलोमेटर चलने के बाद बावा साब, बावा साब के पिता जी के हेड़कॉटर पर पहुच गया, पिता ने बच्चों को देखा कि ये तो मेरे बच्चे है, बावा साब दोड़ते दोड़ते पिता के पास चले गए, पिता को लिपिट कर फ बाबा साब ने पिताजी से एक सवाल किया, बाबा साब ने पूछा कि मुझे बैल गाड़ी में बैठने कादिकार क्यों नहीं है, मुझे ये तांगे में बैठने कादिकार क्यों नहीं है, मुझे पानी पिने कादिकार क्यों नहीं है, बाबा साब के इन सवालों का राम जी बाबा के पास कोई जवाब नहीं था राम जी बाबा ने बाबा साब को शांत किया और शांत करके बाबा साब से कहा कि इसी विवस्ता को तुम्हें बदलना है इसी विवस्ता को बदलना है और राम जी बाबा ने बाबा साब को ऐसा तैयार किया, जिस मनुस मुर्ती के कानून में बाबा साब को बैल गाड़ी से उतार दिया गया था, जिस मनुस मुर्ती के कानून में बाबा साब को कीचर का पानी पीने के लिए मजबूर किया था, बाबा साब ऐसा सविदान तैया करके गए कि उनके सविधान के वज़े से आज हम ये बिसलरी का पानी पी रहे हैं कि आज उनके सविधान के वज़े से हम बैल गाड़ी में नहीं हवाई जहाज उड़ाने का काम आज हमारे लोग कर रहे हैं ये बाबा साब के सविधान के वज़े से आज हम लोग सो साल से भी पहले इतना बदलाओ हम लोगों में आ गया और इसी वज़े से इसी वज़े से ये जो RSS BJP के लोग है उनको सविदान इस देश से नश्ट करना है कि जो कौम बैल गाड़ी में भी नहीं बैठ रही थी आज वो हवाई BBC का इंटर्विवर बाबा साब से पूचता है कि बाबा साब इस देश का सविदान अगर खतम हो गया इस देश का लोगतंत्र अगर खतम हो गया तो आपके लोगों का क्या होगा आपको क्या लगता है बाबा साब हमारे लिए कि इसका solution देकर नहीं गए होंगे जब बाबा साब ने देख लिया है कि आने वाले समय में प्रजातंत्र लोकतंत्र खतम होगा तो क्या बाबा साब हमें ऐसे ही मोदी के हवाले छोड़कर चले जाएंगे बाबा साब ने उस ब्रिटिश इंटर्विवर को जवाब दिया कि हमें परियाई वेवस्ता बनानी होगी हमें अल्टरनेट वेवस्ता खड़ी करनी होगी और वो वेवस्ता क्या है 1950 में जब देश का सविधान लागू हुआ चब 20 जन्वरी को बाबा साब को लगा कि शायद अब लोगों के मानसिक्ता में बदलाओ हुआ होगा 1952 के इलेक्शन के लिए बाबा साब खुद खड़े हुआ जिन बाबा साब का सविधान दो साल पहले ही देश ने कबूल किया है वो व्यक्ति देश के सविधान देश के संसत के इलेक्शन के लिए खड़ी होती है लेकिन बाबा साब को पराजित करने के लिए सभी पार्टियों के लोग खड़े होते हैं और एक चौती फेल आदमी बाबा साब को हराता है बाबा साब को ये पता चल जाता है कि इस देश की इमान सीखता अब भी बदली नहीं है जो लोग मुझे न्याहि नहीं देते आने वाले समय में मेरे लोगों के साथ क्या करेंगे बाबा साब को ये अंदेशा हो गया बाबा साब 1950 में World Fellowship of Buddhist के मिटिंग में गए इस विश्व में 1950 में एक घटना गटित हो रही थी विश्व के सभी बौद देश इकटा होकर एक संगठन तयार करने के लिए वो बैठके कर रहे थे और इस बैठक के लिए बाबा साब को आमंतरित किया गया बाबा साब ने देखा कि विश्व के बौद देश इकटा होकर एक संगठन बना रहा है और संगठन का नाम था World Fellowship of Buddhists इस बैठक के लिए बाबा साब गए है बाबा साब ने देखा कि 27 बौद देश 1950 में इकटा हो गए है इकटा होने के बाद हर दो साल बाद ये लोग इकटा होकर कॉन्फरेंस करेंगे और जहाँ पर बौद धम की अवशक्ता है वहाँ पर बौद धम का प्रचार प्रसार करने का काम World Fellowship of Buddhists के माद्यम से होगा अब इस मंच पर केवल संस्ता ही उसकी सदस्य हो सकती है व्यक्ति नहीं हो सकता इसलिए बाबा साब 1904 में भारत में आने के बाद जो बात मैंने अपने भाशन के सुरुवात में कही कि बाबा साब के जीवन में काम करने का तरीका था कि पहले संगठन फीरांदोलन कहां से बाबा साब का जीवन शुरू हुआ बहिश्क्रित इतकार्णी सभा समता सहिनिक दल डिप्रेस क्लासेस मिशन शेडूल कास फेडरेशन इंडियन लेबर पार्टी रिपब्लिक पार्टी ओफ इंडिया और कंक्लूजिन क्या दिया बुद्धिस्ट सोसाइटी ओफ इंडिया भारतिय बहुत महासबा ये तो हम लोगों ने दिया हुआ नाम है भारतिय बहुत महासबा तो ये बुद्धि-Sosociety of India के लोग ये भारत के बाद है, ये लोगों को पता चले, इसलिए बाबा साथी ने ये मंच तयार किया, कि भारत के बाद देखने है, तो ये बुद्धि-Society के लोग भारत के बाद है, उस समय तक भारत में कोई भी बौधों की संस्था नहीं थी, मैंने ख्याल से पंगाल की एक संस्था थी, जो सिर्फ उतनी सिमित थी, पूरे भारत में बुद्धी सोसेटी ओफ इंडिया ये संस्था बावा साब ने तयार करके दी, ताकि विश्व के बौधों को पता चले कि भारत के आज ये बौध है, भारत के बौधों की एक संस्था हो, इसलिए बावा साब ने ये संस्था बनाई, हमने क्या किया, हमने गली गली में अलग-अलग संस्था बनाई, अब विश्व के लोगों को पता ही नहीं चलता कि भारत का बौध कौन है, है ना आप लोगों क पास भी बौदों की अलग-अलग संस्था है आप लोगों के जिले में होंगी तैसील में होंगी राज्य में होंगी इतना ही नहीं इतना ही नहीं खुद बाबा साब के संस्थाओं को तोड़ने का काम भी ब्रामणी वेवस्ता ने किया क्यों क्योंकि बाबा साब का उद्दे को हम ना हो तुम बुद्ध के पीछे जाओ ये पुद्ध तुम्हारे पीचे खड़ा हो जाएगा इसलिए बाबा साम ने आपको को कि बहुत दम की दिक्षा 32 बाुत दम की दिक्षा भी बुद्धी société इंडिया के मंच से बावा साब ने यदिक्षा आप लोगों को दी ताकि विश्व के बहुदों को पता चले कि भारत के बहुद अगर कोई है तो वह बुद्धी सोसाइटी ऑफ इंडिया के लोग है हमने क्या किया इस संस्था को 40 साल से कोट में अठिका कर रखा कोट में अब जब इसको कोट से हमने बाहर निकाला सुप्रिम कोट की ओडर आ गई हाई कोट की ओडर आ गई सारे कोट की ओडर आ गई अब जब काम करने की बारी आई और जब मैंने ये सारा इतियास देखा बाबा साब की बुद्धिस मुमेंट को जाना और जब मैंने ये तै कि बाबा साब की इस मुमेंट को आगे लेकर जाना है और वो भी मैंने इसलिए तयार किया जिस तरह से आपने मेरे ये नाम का पूरा कविता किया है इस नाम से उमीद करते थे बावा साथ 28 साल के राजरतन से उमीद करते थे बावा साथ मैं इस मुमेंट में आना नहीं चाहता था मुझे कोई जरुवत रही है सुबह दो इडिली के उपर आप लोगों के पास यहां पर आकर चार-चार घंटे भाशन करने की कोई जरुवत नहीं है एसी कैबिन है मेरी कैबिन से भार भी नहीं आता पानी चाहिए तो बेल बजाता हूँ कोई आने की जरुवत नहीं है बाबा साब के काम के वज़े से आज हम लोग राजा महराजा की जिन्देगी बित्वतित कर रहे हैं लेकिन फिर भी आज आप लोगों के सामने क्यों खड़ा हूँ क्यों बाते कर रहा हूँ क्योंकि इसी राजरतन से उमीद लगाए बेटे थे बाबा साब क्या कहते थे बताई इस राजरतन से कि तु मेरा शेर है मेरा सिया है सिया बड़ा होने के बाद तुझे मेरे आधूरे रह हुए काम पूरे करने है मेरे आधूरे काम तू पूरा करेगा यह आशा और विश्वास बाबा साब उस आडाई साल के बच्चे से व्यक्त करते थे कि तू पूरा करेगा लेकिन उसके साथ क्या हुआ पता है उस राजरतन के साथ क्या हुआ आडाई साल का जब यह हुआ तब उसे डबल निमोनिया हो गया डबल निमोनिया double pneumonia होने के बाद बावा साप के पास पैसे थे कि मेरे बच्चे का इलाज करो मेरे बच्चे के इलाज के लिए कोई medicine दे दो लेकिन कोई दवाई नहीं मिल रहे थे कोई उन बच्चों को हात नहीं लगाता थे क्योंकि हमारा कोई डॉक्टर था नही और अचुतों के बच्चों को कोई हात नहीं लगाता था डबल निमोनिया होने के बावजूद वो बच्चा घर पर बुखार से तपरा था कितने दिन कितने दिन बुखार से तपते हुए उस बच्चे के पास बेठा रहू यह सोचकर बावा साब अपने काम के लिए निकल पड़े हाई कोट के लिए गए हाई कोट में जैसे ही पोछे माता रमाई ने घर में देखा कि राजरतन का भुकान बढ़ते जा रहा है माता रमाई ने बावा साब के कारेकरता को कहा कि बाबा साब जहां कई पर भी हो उनको तुरंद घर लिकर आओ ये कार्य करता हाई कोट पहुचा हाई कोट आने के बाद बाबा साब को संदेशा दिया कि बाबा साब अबको तुरंद घर बुलाया है अब बाबा साब को पता चल गया कि मैं तपता हुआ बच्चा घर पर छोड़ कर आया हूँ जरूर उसके साथ कुछ बुरा हुआ होगा बाबा साब ने तांगा किया बाबा साब जिस चाली में रहा करते थे उस चाली के सामने आकर ये तांगा रुका बावा साब दोड़ते दोड़ते अपने दस बाई दस के मकान में गए उस राजरतनों को उठाया और बाव में लेकर उसको प्यार करने लग गए, सहलाने लग गए और सहलाते सहलाते बावा साब को पता चल गया कि बच्चा तो कब का मर चुका है, राजरतनों तो कब का जा चुका है उस समय बाबा साब फूट फूट कर रोने लग गया है दिवार पर सर पटक पटक कर बाबा साब रो रहे थे जमीन पर लेट कर बाबा साब रो रहे थे किसी ने बाबा साब को इस हालत में नहीं देखा था सभी लोग बाबा साब को शान्द करने में लगे हुए थे शांत करते करते बाबा साब के बच्चपन के दोस्त ने कहा कि बाबा साब अब राजरत्न के अंत्म विधी का समय हो चुका है अंत्म विधी के लिए बाप के पैसे से परिवार के पैसे से बच्चे के शरीर पर कफन डाला जाता है अंतीम कपड़ा दिया जाता है, अंतीम वस्त्र दिया जाता है, वो लाने के लिए पैसे दो, बावा साब ने हाट डाला जेब में देखा कि एक भी रुपया नहीं है, तब बावा साब फिर से फुट-फुट करोने लगए माता रमाई को पता चल गया कि इस रोने की वज़ा कुछ और है माता रमाई ने बदन पर की साड़ी फाड़े और उस बच्चे के राजरत्न के शरीर पर अंतीम वस्त्र माता रमाई ने अपने शरीर की साड़ी से वो दिया बावा साहब माता रमाई इस बच्चे का अंतीम विदी करके आये और बावा साहब उसकी याद में कहते थे कि जब यह चलने लग गया बोलने लग गया तब मैं इससे बाते करता था इसे उमीद इवक्त करता था कि बड़ा होने के बाद ही इसे मेरे अधुरे रह रह वेक काम पूरे करने है जब यह सारा इत्यास में पढ़ रहा था मेरे PSG के संदर्ब के लिए तब मैंने सोचा कि इसी बच्चे के याद पर मेरा नाम रखा हुआ है इसी बच्चे के याद पर जिस बच्चे से बाबा साब ये उमीद कर रहे थे कि बड़ा होने के बाद मेरा काम ये राजरत न करेगा और जब मैं यह पढ़ रहा था तीन मैने में मैं परदेश में सेटल होने की पूरी तैयारी कर रहा था 2010 की बात है April मैने में मेरा रिजल्ट आ गया था 83% से मैं MBA में पास हुआ था Distinction में पास हुआ था 10 लाख रुपे 11 मैने की Probation period की नोकरी मुझे मिल गई थी जापान में मेरी posting थी यह तीन महिने के कार्यकाल में जब मैं यह बावा साब को पढ़ रहा था तब मुझे पता चला कि मेरे नाम के इतियास क्या है मेरे नाम के पीछे का इतियास क्या है और जब यह पता चला तब मैंने कहा कि अब मैं यह नोकरी नहीं स्विकार हूँगा अब मैं यह नोकरी नहीं स्विकार हूँगा तब मेरे दोस्तों ने मुझे बहुत ताने दिये ट्रोल कहते हो ना, ट्रोल किया उन्हें कहा कि अगर यही काम करना था तो बढ़ाई क्यों की? 83% से पास क्यों हुआ? इतनी अच्छी नोकरी मिली है? तो इतनी पढ़ाई तेरी व्यर्थ गई? इतनी पढ़ाई तेरी वेस्ट है? मुझे ताने देते थे, मैंने कहा नहीं. मैं अपनी पढ़ाई वेस्ट जाने नहीं दूँगा. अगर मैं ये नोकरी स्विकारता हूँ, तो मुझे सुबे से लेकर शाम तक किसी और की कमपणी को, किसी और की वेवस्ता को मजबूत करने के लिए मेरी बुद्धी का इस्तमाल करना होगा. मैं मेरी बुद्धी का इस्तमाल मैंने जो उमीद व्यक्ति कि थी कि मेरा राज रतन मेरे आदुरे रहुए काम को पूरा करेगा और तब शाना कि बाबा शाहर ने 1956 तक कि अंतीम सभी तक बाबा साहर को यह करना था पता है आपको क्या कर रहे تھे वाबा साब 5 December 1956 के रात दो बजे तक का record बाबा साथ का papel क कर रहे थे नानक चंद रत्थू बाबा साब अम्बेडकर जी के साथ खड़े थे रात के दो बजे तक बाबा साब रत्तु को कहते है कि रत्तु अब रात के दो बज गए है तु घर चला जा और सुबह वापस आ और तभी आकर यहाँ पेड़ खड़ा रहे अभी तुझे यहां रुकने की जरुवत नहीं है क्या कर रहे थे दो बज़े तक बाबा साब जो कुछी मिंटों के बाद शायद नहीं रहने वाले दो बज़े तक क्या कर रहे थे पता है आपको अपने परिवार के लिए अपने प्रॉपर्टी की हिस्सेदारी नहीं कर रहे थे कि मेरा ये बंगला मेरे ये श्वंत को मेरा ये बंगला मेरे मुकुंद को मेरा ये कॉलेज सवितामाई को बाबा साब अपने प्रॉपर्टी की हिस्सेदारी बाठ नहीं रहे थे क्या कर रहे थे मेरे जाने के बाद मेरे जाने के बाद मेरे लोगों ने बुद्ध का सही तरह से अनुकरण करना चाहिए इसलिए बुद्ध और उनका धम ये ग्रंथ लिख रहे थे इसका preface complete कर रहे थे कि मेरे जाने के बाद मेरे लोगों ने बुद्ध के दमक में कोई इसमें infiltration, कोई गलत वेवार बुद्ध के दम में नहीं होना चाहिए इसलिए बावा साव आप के लिए बुद्ध का ग्रंथ लिख कर जा रहे थे कि मेरे बाद सही से बुद्ध के धम्म का पालन करना हमारे लिए प्रॉपरिटी के हिस्सिदारी नहीं बाट रहे थे इसलिए ये जो मैं यहाँ पर खड़ा हूँ न ये बाबा साब का परिवार नहीं है ये जो मेरे सामने बैठा है ये बाबा साब का पहला परिवार है के लिए उत्रा लोगों ने बुद्ध को नहीं छोड़ा मुझे छोड़ेंगे बुद्ध को नहीं छोड़ा बावा साब को नहीं छोड़ा सावेतरी माई को नहीं छोड़ा महात्मा फुले को नहीं छोड़ा हमें छोड़ेंगे सबसे पहली लोगों में भ्रहम क्या पहलाया यह अंबेड कर ही नहीं है मेरे पिता जी अंबेड कर मेरे दादा जी अंबेड कर मेरे परदादा अंबेड कर बाबा साहब के प्रभुद्ध भारत की कॉपी अगर किसी के पास हो बाबा साहब संपादक है पहले ही पेज़ पे संपादक, डॉक्टर बियार अंबेड कर, सह संपादक, मुकुंद्राव अंबेड कर, मेरे दादा जी का नाम अंबेड कर है, मेरे दादा जी का नाम अंबेड कर है, लेकिन मेरा नहीं है, मेरा नाम क्या रखा था? क्या परिवार से यह अंबेड कर यह नहीं है, यह सक्पाल है मेरा पासपोर्ट अंबेड कर नाम से है, मेरी सारी डिग्रिया अंबेड कर नाम से है मेरे बर्थ सेटिफिकेट अंबेड कर नाम से है, लेकिन मैं सक्पाल हूँ क्यों ताकि लोग इखटा ना हो लोग संगठीत ना हो ताकि लोग अगर संगठीत हो तो लोग अगर इखटा हो गए तो विश्व के लोगों की सामने ये लोगों को लेकर जाएगा और ये बताएगा कि ये भारत का असली बहुत है आज भारत के असली बहुत कोहने पता है मेरा मोबाइल है यहाँ पर अगर गूगल चल रहा है तो मैं आप लोगों के सामने बताना चाहूंगा कि आप लोग यहाँ पर जगड़े कर रहे हो कि मी अद्देक्ष नी तू अद्देक्ष है ना मी अद्देक्ष का तू अद्देक्ष आभी ओफ लाइन है नेट नहीं है आप लोग आपके गूगल पर डालिए आई एम बुद्धा फांडेशन बाबा साव ने बुद्धिस सोसाइटी ऑफ इंडिया बनाई क्यों क्योंकि विश्व को जाकर बताओ कि भारत का बहुत तुम हो हमने बाबा साव की संस्थाओं को कोर्ट में ढखेल दिया अब बाबा साव के इस बुद्धिस मिशन को लेकर कोन चल रहा है आई एम बुद्धा फांडेशन के कारेक्रम जर्मनी में चल रहे है फ्रांस में चल रहे है यूएस में चल रहे है आस्टेलिया में चल रहे है सारे विश्व में आई एम बुद्धा नाम के फांडेशन के लोग बुद्धिसम के कारेक्रम कर रहे है फांडर का नाम है पल्लवी जोशी वीवेक अगनी होत्री भारत का बहुत कौन है जोशी इतना ही नहीं मैं जब बुद्धिश्प मिशन के लिए उत्रा और जब बाबा साब के इस वर्ल्ड फिलिश्प बुद्धिश्प के बारे में जाना मैंने पहला काम किया मैं वर्ल फिलिश्प बुद्धिश्प के हेड़कॉर्टर पहुचा और उनको मैंने कहा कि बाबा साब 1950 से आप लोगों के कॉन्फरेंसेस में आते थे अब आप हमें क्यों नहीं बुला रहे हो उन्होंने कहा आपकी तो फीजी नहीं बरी गई हाँ इसलिए आपकी सदस्यता हमने रद कर दी मैंने कहा जितनी भी फी बाकी है वह मुझे बताओ वह सारी फी भरने के लिए में तयार हो कि वह सारी मैंने भरी और वर्ड फिलिश्प बुद्धिस्ट में बुद्धिस सोसाइटी आफ इंडिया की रद हुई माननेता फिर से प्राप्त करवा के दी और आज बाबा साब की ये संस्था United Nations में रिप्रेजेंट करती है संयुक्त राष्टर में रिप्रेजेंट करती है World Fellowship of Buddhist में रिप्रेजेंट करती है इतना ही नहीं जो भाशन मैं आज आप 32 देशों के सामने देता हो उनके मिनिस्टर्स के सामने कैबिनेट मिनिस्टर्स के सामने उनके प्राइम मिनिस्टर के सामने हमारे देश से भी आता है जनियो धारी वंकया नाइडू वहां कर बोलता है वहां कर बोलता है भारत बुद्ध का देश है इस देश में मैं अभी United Nations के Shri Lanka के United Nations के conference में था जापान में Shri Lanka के monks मुझे आकर कहते है this time India is very lucky इस बार भारत भाग्यवशाली है मैं लोग कैसे You got a Buddhist Prime Minister आप लोगों को एक बहुत प्रदान मंत्री मिल गया मैंने उनको कहा कि आपको किसने बताया कि हमारा प्रदान मंत्री बहुत है उन्हें कहा हमारे देश में आता है तो भुद्ध की मुर्तिया लेकर आता है इस देश का प्रदान मंत्री भारत के भार भुद्ध की मुर्तिया लेकर जा रहा है और यहाँ पर सभी राम मंदिरों में पुजा करता है भारत के भार, भारत भुद्ध का देश आप लोग और एक Google कर लेना A Monk who became Chief Minister Monk का मतलब क्या होता है? जो यहाँ पर बेटे है, यह है Monks बुद्धिजम में बंतों को Monks कहा जाता है इस देश में गुपता नाम के ब्राह्मन ने एक किताब लिखी है और किताब का टाइटल दिया है एक बुद्ध भिक्षू जो मुख्य मंत्री बना और वो बुद्ध भिक्षू कौन है? योगी अधित्यनाद योगी अधित्यनाद हम कभी दावा करते है क्या? कि बुद्ध ये राम के आउतार थे? कभी दावा करते है तो आपको क्यों दावा करने की जरुरत पड़ती है कि नहीं नहीं हमारा ही आउतार है करके क्योंकि आपके पास आपका कुछ भी नहीं है और इसलिए आपको बुद्ध को भी उसमें शामिल करना होता है और इसलिए बाबा साब ने 22 प्रतिग्या दे कि बुद्ध विश्णु का आउतार है ये जूटा और फरेवी प्रचार है ब्रामक प्रचार है बाबा साब ने ये क्लियर करके दिया है आज बाबा साब अंबेड कर जी ने हमें ये संस्था बना कर दी है क्यों? क्योंकि विश्व के सामने जाओ और अपनी पैचान बहुत करके बताओ लेकिन हमें 1956 के बाद से इस देश की ब्रामणी विवस्ता ने बहुत आइडेंटिटी देने के बजाए क्या आइडेंटिटी दी? गांदी हमें क्या कहता था? अब बहुत होने के बाद ये विवस्ता हमें क्या कहती है? महार तो आपके याँ होंगे भी नहीं दलित अब कोई सिख धर्म की दिक्षा ले तो उसकी पैचान सिख हो जाती है कोई इसलाम धर में चला गया तो उसकी पैचान मुसल्मान होती है कोई क्रिशन धर में चला गया तो उसकी पैचान आज भी क्रिशन होती है तो अगर हम बहुत हो गये तो हमारी पैचान दलित कैसे? अगर आप बहुत हमके दिक्षा प्राप्त करने वाले लोग है तो हमारी पैचान क्या होनी चाहिए तो फिर विवस्ता हमको दलित क्यों कहती है मीडिया हमको दलित क्यों कहती है पेपर हमको दलित क्यों कहता है क्योंकि इनको डर लगता है कि अगर वो इन सभी लोगों को बहुत लिखना शुरू कर दिये बहुत बताना शुरू कर दिये तो इस देश के ही नहीं सारे बहुत विश्व के लोग इनको साथ खड़े हो जाएंगे ये इस देश के ब्रहामनी मिडिया को दर है और इसलिए आज इस मंद से मैं आप लोगों से एक वादा लेकर जाना चाहूंगा कि इसके बाद कभी भी अपने आपको जाती के या दलिद नाम से अपने आपको मत पहचान बनाईए अपने आपको महार चमार इस जाती में मत अपने आपके पहचान कायम कीजिए बावा साब ने आपको बहुत बनाया है अगर महार चमार बनके रहे तो इस चिंदवाड़ा के भार भी आपके स्वागत के लिए कोई खड़ा नहीं होगा कोई खड़ा नहीं होगा लेकिन अगर इस देश में आप बहुत पैचान कायम करते हो पूरे विश्व के बहुत अदेश आपके स्वागत के लिए खड़े होंगे कि भारत में मेरा बहुत मेरे देश में आ रहा है बाबा साब हमें ये पैचान देकर गए है अलग अलग छोट चोटी संस्थाओं में बठके रहने से आप लोगों का उधार नहीं होगा आज बावा साब के बुद्धिश सोसाइटी ओफ इंडिया में गड़बाजी चल रही है चंद्रभोधी पाटिल अपने आपको रास्त्री अद्धिक्षे कह रहा है वहां मीरात आई जी अपने आ साल के आयू मिलेगी कि 70 साल 75 साल 80 साल यह 80 साल की आयू जिस शरीर को मिली है इनके पीछे कभी मत जाना मेरे पीछे भी कभी मत आना इस देश में आड़ाई हजार सालों से एक विचारधारा चली आ रही है बुद्ध से लेकर इस बुद्ध की विचारधारा को आड़ाई हजार सालों से आज भी इस बुद्ध की विचारधारा इस देश में कायम है आड़ाई हजार सालों से यह 80 साल 70 साल 25 साल के आयू जिनको प्राप्त है इनके प बाबा साहब का सही माइने में काम कर रहा है, उसके साथ धढ़ के खड़े रहो , बस इतना ही कहूंका मैं अगर बाबा साहब के विचार पे काम नहीं कर रहा , बुता के विचार के परिवार का ह Linda would also ये मेरे पीचे आने की कोई जरुवत नहीं है कोई जरुवत नहीं है मैं खून से रिष्टे से अम्बेड कर बाद में हूँ मैं विचारों से अम्बेड कर पहले हूँ मैं अम्बेड कर वादी पहले हूँ बाद में अम्बेड कर हूँ कोई भी व्यक्ति चाहे वो बाबा साब के परिवार से हो या ना हो मैं तो यह मानता हूँ कि हर वो व्यक्ति हर व्यक्ति जो बाबा साब के विचारों पे चलता है वो बाबा साब के परिवार का है और जो व्यक्ति बाबा साब के विचारों पे नहीं चलता, भले वो बाबा साब के परिवार का क्यों न हो, वो बाबा साब का नहीं है, वो बाबा साब का नहीं है, और इसलिए ये गुड बाजी में कि मैं इस गुट का हूँ, मैं उस गुट का हूँ, ये अपने आपको इसम विभाजीत मत रखो इससे क्या नुकसान होगा पता है इससे क्या नुकसान होगा में बुद्ध की एक बात बता कर अपने वानी को विराम दूंगा तता गजबुद्ध चारीका किया करते थे पता lima क्या होता है एक बिक्शापात्र लेकर गाउसे गाव जाकर वहाँ पर धम का प्रचार करना, धम की बाते बताना और जहां से जो कुछ भी मिले वो लेकर ग्रहन करना ऐसा चारीका करते करते तता गदभुध अपने संग के साथ गाव से गाव जा रहे थे ऐसे एक चारीका करते करते वो एक ऐसे गाव में आप पहुचे वो जो गाव पूरी तरह से उजड़ चुका था, जहां पर पेड नहीं थे, पोदे नहीं थे, जानवर नहीं थे, इंसान तक नहीं थे, इंसान तक नहीं थे, सिर्फ घर थे, बुद्ध ने देखा कि ये कैसा शहर है, कैसा गाव है, यहां के लोग कहा चले गए, बुद्ध ने भिक्षूओं से कहा, कि जाओ जारा देखो, कि गाव के लोग कहा चले गए, सभी बहुत भिक्षू, एक एक घर में जाकर तहकिकात करने लग गए, और तहकिकात करते करते उनको ये जान पड़ा, कि सभी जो लोग है, वो अपने अपने घरों में, मरे पड़े है, मर गए है, और पता नहीं कब से उनकी मृत्यों हो गई है, सिर्फ पिंजर हड़िया उनकी वहाँ पर है, उन सभी लोगों ने एक नोट किया, कि सभी की डेड़ बॉड़ी, सभी की पिंजर, एक गड़े में है, इतने इतना गड़ा, गड़े के अंदर, वो सभी मरे गड़े करके, यह सारा भिक्षुक्षंग बुद्ध के पास आप पहुचा, ततागत भुद्ध भी, यह सारी जानकारी लेकर इकटा हो गए सभी लोग, सभी जानकारी देने के बाद, बहुत भिक्षुओं ने बुद्ध से पूचा कि है, ततागत, यह क्या विचित्र, द बुद्ध ने कहा कि यह जो गाव है, इस गाव पर पिछले कई सालों से बारिश नहीं हुई, बारिश नहीं होने के वज़े से धीरे धीरे पेड़ पौदे सुख गह, जानवर पानी की तलाश में गाव छोड़कर चले गह, लोग, क्योंकि उनकी जमीन यहाँ पर थी, घर यहाँ पर थे, खेती यहाँ पर थी, इसलिए वो गाव छोड़कर जाना नहीं चाहते थे, इसलिए उन्होंने पानी की तलाश में अपने अपने घरों में कुवा खोदना शुरू किया, कुवा खोदते खोदते वो ठक गए और उसी कुवे में उनकी मौत हो गई, और आज उसी कुवे में उनके हाड पिंजर पड़े हुए है, ये बाते बुद्ध ने बता दी, किसी बहुत भिक्षु ने पूचा कि है बुद्ध, क्या ये सभी लोग जिवित नहीं रह सकते थे, सभी लोग जिन्दा नहीं बच सकते थे, बुद्ध ने कहा ये सभी लोग बच सकते थे, आज हम लोग वही काम कर रहे हैं, अलग-अलग संगठन बना रहे हैं, अलग-अलग जाती के संगठन बना रहे हैं, अलग-अलग संगठन बना कर, छोटे-छोटे पैमाने पर अपना-पना काम कर रहे हैं, इसी तरह से अलग-अलग संगठन बना कर, एक दिन माध्यम से एक बहुत बड़ा प्लाटफॉर्म दे कर गए मैं कहना चाहता हूं अपने अपने अंगलग-अलग संगठन लेकर आप बाबा साब के इस संगठन में इस वहां विश्व द्वीप में आप आजाईए इस महासागर में आईए यह महासागर ही आपको आने वाले समय में इस आरे सेस बीजेपी को हराने का काम ही इस देश में होगा इस देश में कोई पॉलिटिकल कोई पॉलिटिकल युद नहीं चल रहा है पॉलिटिकल युद चलता तो राजनेतिक सवाय होती है इस देश में इस देश की असली लड़ाई क्या है यह बावा साब हमें बता कि आपको लगता होगा कॉंग्रेस और बीजेपी का यूद्व चल रहा है बिलकुल नहीं कॉंग्रेस बीजेपी में कोई लड़ाई नहीं हो रही बावा साब अंबेड कर कहते हैं हिस्ट्री ओफ इंडिया इस नथेंग बाट मॉरल कॉंफलिक बिट्वें बुद्धिजम और ब्रामिनिजम भारत का इतियास दूसरा तीसरा कुछ नहीं है श्री बादम और ब्रामिनी धर्म में युद्ध है संगर्ष है आज ये संगर्ष सही माइने में दिखाई दे रहा ह है इनको राम मंदीर से कोई लेना देना नहीं है 22 जनवरी से कोई लेना देना नहीं है ये केवल 26 जनवरी को खतम करने के लिए 22 जनवरी को खड़ा कर रहा है 26 जनवरी क्या है जिस दिन इस देश में बुद्ध के चार तत्वों को स्विखारा गया जस्टीस, एक्विलिटी, फ्रैटर्निटी और लिवर्टी 26 जनवरी 1950 को भारत ने स्विकार किया कि हम भारत के लोग भारत में नियाय, समता, समानता और बंदुता को प्राप्त करने के लिए कोशिश करेंगे ये बुद्ध के चार तत्वों को 26 जनवरी 1950 को स्विकारा गया है ये तत्व आप लोग ना स्विकार कर पाए इसलिए 22 जनवरी को खड़ा किया जा रहा है दूसरा तीसरा कुछ नहीं है, हम किसी के मंदीर के उद्धाटन के खिलाफ नहीं है रोज कई ना कई मंदीर उद्धाटन होते होंगे ना, होते है मंदीर बनते है, मस्जीद बनते है, गुरुद्वारा बनते है, मस्जीद बन रही है हम किसी के अगेंस बात कर रहे हैं नहीं कर रहे है लेकिन क्या किसी मस्जिद के उद्गाटन के लिए प्रदान मंत्री मोधी गया है क्या किसी गुरुद्वारा के उद्गाटन के लिए मोधी गया है तो देश का प्रदान मंत्री अगर इस तरह के धार्मिक कार्मकारिक्रम में जाओ तो अगर राजा ही धार्मिक हो तो प्रज से देश को लाने की ताकत यहाँ पर शुरू कर रहे हैं इसलिए बावा साहब का सविधान हम लोगों को बचाने के लिए आगे आना होगा यह सविधान कि यह 395 आर्टिकल की कोई किताब नहीं है 395 की किताब नहीं है 395 आर्टिकल का ग्रंथ नहीं है क्या है सविधान सविधान देने के बाद 26 नवेंबर 1950 को बाबा साब अपने अलीपूर रोड के बंगले पर गए उनकी आराम खुरसी हुआ करती थी उस आराम खुरसी पर बैठे आके बंद की आके बंद करके थोड़ी देर में उनके आखों से आसु भेना शुरू हुए नानक चंद रत्तू बगल में खड़े थे नानक चंद रत्तू ने देखा कि बाबा साब रो रहा है अब बाबा साब को कैसे उठा हूँ और पूछू कि बाबा साब क्यों रो रहे हो नानक चंद रत्तू ने है एक युक्ति की बाबा साब के पैरों के पास बैटे और पैर दबाते दबाते बाबा साब से पूछा कि बाबा साब अभी आप इस देश को सविधान देकर आए हो एक अच्छी व्यवस्ता देकर आए हो फिर किस बात का दुख्या आपको आप क्यों रो रहे हो बावा साब ने आके खोली और बावा साब ने कहा कि रत्तू आज मुझे मेरे बेटे की याद आ गई मेरा बेटा राजरतन मेरा बेटा राजरतन मुझे आज मेरे बेटे की याद आ गई रत्तू मेरा बच्चा मेरा बेटा जब इस दुनिया से जा रहा था पड़ा है लेकिन रत्तू मैं आज इस देश को एक ऐसा सविधान देकर आया हूँ एक ऐसी विवस्ता देकर आया हूँ कि आने वाले समय में मेरा हर एक राजरत न ये सूट बूट टाइकोट में पैदा होगा ऐसी विवस्ता मैं इस देश को देकर आया हूँ इस देश को बाबा साब ने 395 आर्टिकल की कोई किताब नहीं दी तुमारे हमारे हम लोगों की सुट बुट टाइकोट की विवस्ता दी है उसी विवस्ता को हटाने के लिए RSS का ये फुल टाइमर कितने घंटे काम करता है 18-18 घंटे काम कर रहा है सोचो 18-18 घंटे काम करके उसने Air India बेज दी उसने Railway बेज दी उसने Bank बेज दी उसने LIC बेज दी उसने BH EL बेज दी उसने MSEV बेज दी आठारा घंटे काम करने का नतीजा है अब मैं कहता हूँ कि मोदी जी को थोड़ा आराम करने दो वरना पूरा देश बेश देगा पूरा देश बेश देगा आने वाले कुछ मैनों में जब आप लोगों को अमित्षा का एक बयान था दिल्ली के elections के समय उस समय CA का अंदोलन चल रहा था आनर्सी का अंदोलन चल रहा था मुसल्मान रास्तों के उपर उनकी महिलाए बैठी हुई थी तो आमित्षा इस देश के गुरो मंत्री, हो मिनिस्टर जिनकी जिम्मेदारी भारत के हर नागरिक की सुरक्षा करनी होती है वो क्या कह रहे थे कि बीजेपी का कमल का बटन इतने जोर से दबाओ कि हर मुसल्मान को करंट लगना चाहिए यह बयान था उनका ओफिशली, टीवी पर हम बुद्ध को मानने वाले लोग हैं, हम हिंसा का समर्थन नहीं करतें, लेकिन अमित्षा के इसी बयान को थोड़ा सा चेंज करके अपनाओ, थोड़ा सा चेंज करो, आने वाले इलेक्शन में ऐसे बटन को दबाओ, जिससे अमित्षा को और मोधी को मैंसिक करंट ज़रूर लगना चाहिए अब बटन आपको ही पता होगा कि मेरे इलाके में कौन सा कैंडिडेट है जो बीजेपी के अगेंस्ट है, उनको रोक रहा है, और इसलिए आने वाले समय में अपने वोट का भी इस्तमाल सही तरीके से करना, किसी के शराब के उपर, किसी के साडियों के उपर, किसी के पैसों के उपर अपने वोट का अदिकार मत बेचना, मत बेचना, और मैं अपने युवाओं को कहना चाहूंगा, किसी के पार्टी के जंडे हाथ में लेकर उसकी पार्टिया गली में एस्ताब्लिश करने के बजा बाबा साब आपको 132 देशों पर लहराने वाला यह धम्मद्वज देकर गए है इस धम्मद्वज को अपने खांदे पर लेकर चलो इस बुद्धिस मिशन को अपने गली में स्टापित करो बस इतनी बात में आज के इस बुद्धिस सोसाइटी आफ इंडिया भारतिय बहुत कि इतने फूलों से मुझे मर दिया गया था कपड़ों के अंदर सूट के अंदर इतने फूल मैं आपके भाउनाओं की कदर करता हूं आप लोग मेरा स्वागत कर रहे हो मैं ये एक बात से कबूल करता हूं कि ये मेरा स्वागत नहीं मैं जो बाबा सा बंबेड करशी का finance में है, economics में है और इसलिए मैं अपने पढ़ाई का जैसे मैंने कहा कि उसका इस्तमर अपने समाज के लिए करना चाहता हूं और इसलिए हमने अपनी एक बैंक का निर्मान किया है, करने वाले हैं नहीं, एक करोड रुपे जमा किये सरकार को, तब जाकर license मिला है, डॉक्टर भीम राव राम जी अंबेड कर, multi-state cooperative credit society का निर्मान हमने किया है, आडाई 1000 रुपे का share लेना है donation नहीं, share लेकर जो फूल और माला आप ला रहे हो पास तो पास तो रुपे की, ये ऐसे ही यहाँ पड़ी रहेंगी, ये लेकर जाने वाला हूँ क्या मैं, भाशन किसने किया, मैंने, फूलों के लिए पैसा किसको देकर आए, किसको देकर आए, वो बेठे-बेठे कमा रहा है, और मैं खड़े रहेकर पेड दुख रहा है, गला दुख रहा है अब क्या देकर जा रहे हो, अब मुझे बताओ आयो जग मुझे बताओ, मेरे जाते ही, आप ये कहां डालने वाले हो कच्रा मुझे दे रहे हो पैसा दुसरे को देकर आ रहे हो और मैं पताना चाहूँगा आज हमने ये बैंक निर्मान किया है आने वाले समय में पूरे भारत में इस बैंक का निर्मान हम लोग करेंगे शाखाओं का निर्मान करेंगे, हेड़कॉटर का निर्मान करेंगे, जरूरत आप लोगों की है, इस चिंदवाडा से अगर मुझे 4,000 शेर होल्डर मिलते हैं तो यही पर बैंक देने का काम भी मैं आप लोगों को करूँगा चार हजार लोग अपने परिवार के बच्चों के 18 साल के उपर के लोगों के शेर्स भी आप लोग करवाओ हमारे जिलाद देखशे कहां पर है बगजी बगजी के पास या आपके कमिटी आप लोगों में से जिनके पास शेर्स देने का काम करूँगा मेरे फेस्बुक पेज को फॉलो करो वहाँ पर क्यूर कोड दिया जाएगा वहाँ पर स्कैन करके डाइरेक्ली आप लोग इसके शेर ले सकते हो आडाई हजार उपया डोनेशन नहीं आपके ही नाम के सामने आपका पैसा लाइफ टाइम रहेगा इससे यह होगा कि आज हमारे पास अपनी एक भी बैंक नहीं है है क्या आपके पास मद्यप्रदेश में तो हम क्या करते हैं हमारे पैसे कहा रखते हैं मैं सरिफ एक बैंक का उधारन देना चाहूंगा स्टेट बैंक ओफ इंडिया जिसमें हम अपना पैसा रखते हैं यह बैंक हमारा पैसा उठा कर किसको दे रही है एक लाख करोड रुपे का लोन आडानी का माफ किया है एस बी आई ने 22,000 करोड, 14,000 करोड, 27,000 करोड ऐसे अलग अलग लोन ये अलग अलग विवस्ताओं को दे रही है पैसे हमारे है लोन दूसरों को दे रहे है और इसलिए हम अपनी बैंक खुद बना रहे है इसके बाद हम अपना पैसा किसी ब्रामनी सरकार के बैंकों में नहीं रखेंगे हम अपने पैसे अपने बैंक में रखेंगे अपने पैसे अपने बैंक में रखेंगे इलेक्शन्स में आप लोग नारा देते हो कि वोट हमारा राज तुमारा नहीं चलेगा बराबर है एक नारा मैंने अर्थ विवस्ता के लिए दिया है जिस तरह से वोट हमारा राज तुम्हारा नहीं चलेगा उसी तरह से नोट हमारा बैंक तुम्हारा नहीं चलेगा अगर नोट हमारा है तो बैंक भी हमारी होगी और डॉक्टर भीमराव राम जी अम्बेंट में हम लोगों ने किया है इसके शेर होल्डर्स बनिए इसके खातेदार बनिए अकाउंट होल्डर्स बनिए और अपना सारा पैसा ब्रामनी विवस्ता से बाहर निकाल कर अपने विवस्ता में रखिये इसका परिणाम ये होगा कि ये बैंक हमारे बच्चों को डॉक्टर बनने के लिए, इंजिनियर बनने के लिए education loan देगी, हमारे लोगों को उद्योजग बनने के लिए business loan देगी, ऐसा काम ये बैंक के माद्यम से होगा, ये इसके share holders भी आप लोग बनिये, इसके लिए आप ल लोगों ने मुझे सुना उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद जैभीम नम्म भुद्धाए दन्यवाद भावू सभी लोगों से निवेदाने की दो मिनिट का और कारिक्रम बचा हुआ है बस दो मिनिट जैसे राजरतन भावू ने कहा तो यह जो फूल है यह फूल के रूप में बाबा सहब के परिवार के लिए सौसर और छिंदवाड़ा जिले के लोगों का प्रेम था इसे आपने बहुत अच्छे दरीके से हमें सयोग किया और यह जो फूल भी आये थे यह विजय फूल भंडार के संचालक हमारे विजय नाग्डवने जो की हमारे ही है उन्हीं के बीच से आये थे और आज के इस आयोजन में रमा भाई महिला मंडल, सुजाता महिला मंडल, मुक्ता भाई सालवे महिला मंडल ने आप तमाम लोगों के लिए पोहे और चाय की विवस्ता कीती मैं उनका बहुत आभारी हूँ और इस मंच पे आधरनिय राजरतन अंबेटकर साहब के हाथ से हमारे बीच में वो लोग भी मौजूद है जो लोग सरहत पर अपनी प्रानों की आहुती देकर इस देश की रक्षा करते हैं महार बटालियन और महार रेंज की टीम भी यहाँ पर उपस्तित है मैं आमंत्रित कर रहा हूँ हवालदार नरेंद्र गजबिये जी हवालदार योगेश सालवे जी इनको मंच पे आया और ट्राफी देकर सम्मानिय राजरतन अमबेटकर साहब मोमेंटो देकर सम्मानित करेंगे डॉक्टर अशोक भगत साहब मुकुल वाक साहब हवालदार नरेंद्र गजबिये जी आजाए हवालदार योगेश सालवे जी यहां तालिया बजाते रहे आप लोग भी हवालदार राजेंद्र अलोने जी मंच पे आजाए हवालदार राकेश बंसोडे जी मंच पे आजाए मुक्ता भाई सालवे महिला मंडल की अमरी दो तीन कारे करता मंच पे आजाए सुजाता भाई महिला मंडल की दो-तीन कारे करता हमारी मंच पर आ जाए रमा भाई अंबेटकर महिला मंडल की दो-तीन कारे करता हमारी मंच पर आ जाए बुद्ध दम्म प्रचार जमीती की हमारी दो-तीन कारे करता मंच पर आ जाए क्योंकि समाज में बुद्ध और बाबा साहब को बढ़ाने का काम पुर्षों से ज्यादा महिला मंडल कर रही है गावों में और शेरों में तो साहब के हाथ से सत्कार भी होना उनका अनिवारी है जिन लोगों का सत्कार हो गया उनसे निवेदने की नीचे उतरते जाए अवाज इंडिया की टीम